प्यारे बच्चे सुप्रभात, आज मैं वर्ब four विसे हिंदी पार्ट 15 और सिर्शक का नाम है स्रम का महत्तो बच्चे यहां स्रम का मतलब होता है काम यहकार तो इसनो मतलब हुआ काम का महत्तो के बारे में हम लोग को इस पार्ट में जानना है संसार कर्म भूमी है संसार में काम करना पड़ता है कर्म करना हमारा सब का धर्म है जीवन में सफलता प्राप्ट करने का शाधन है स्रम काते हैं जहां चाह वहां राह हमारी चाह विना सरम के राह नहीं मना सकती एक्षा सत्य भी अवस्यक है लेकिन एक्षा पुरती के लिए शरम का बहुत मात्तो है अतं कहा जाता है कि शरम शुख का ही साधन है अब आगे इस पाठ्टे पुस्तक की और हम आप लोगो ले जाए है आपने चूटी को देखा होगा वह स्रम करके एक-एक दाना चूंती रहती है अपने भील में उनका संग्रह करती है संग्रह का अर्थ होता है जमा करना वर्षा के दिनों में दाना इकठा करना बहुत कठिन होता है ऐसे समय में चीटी अपने भंडार से ही भोजन प्राप्त करती है चीटी का भोजन भंडार किसकी देन है निश्च ही स्रम की देन है काने का मतलब है चीटी जो भंडार में जमा करती है तो इसके पीछे चीटी स्रम करती है तब जाकर के भोजन मंदार में जमा होता है उसकी मेहनत का ही फल है विद्यार्थी का जीवन वही काड़े छेतर है कच्छा में काड़े होता है यह काड़े भी उसे करना परता है खेल का मैदान भी उसकी कर्म अस्थली है अधितर वच्चे चाहते हैं कि कच्छा में उनके काड़े की प्रसंसा हो उनका ग्रिय काड़े भी समय पर खत्म हो जाए उनमें खेल में भी अच्छा प्रदर्शन करने की लालसा रहती है लालसा का मतलब होता है चाह जरा सुचो कोई उत्तम काड़े करने की अपनी चाह को कैसे पूरा करें समय बरगिरी काड़े करने की इच्छा कैसे पूरी हो खेल में अच्छा प्रदर्शन कैसे किया जा सकता है इन सभी प्राशनों का सरल सा उत्तर है परिश्रम अगर हम परिश्रम करेंगे तो ये सारी समस्या सुल्ग हो जाएगे परिश्रम ही सभलता की कुंजी है किसी ने सच कहा है बिना श्रम के रोटी का टुकरा भी मुं में नहीं जाता बच्चे यहां कहने का मतलब है कि रोटी का चुक्रा मुँ में ले जाने के लिए हमें स्रम करना पड़ता है स्रम में साधना कठेन होती है आपने देखा होगा जब हम कोई काम शुरू करते हैं तो शुरू में बड़ा उप्सा रहता है उस सा का मतलब होता है खुशी, खुब सरम करते हैं, सरम का मतलब यहां काम, जब काम करते समय कोई कठनाई आ जाती है, तो काड़े अधूरा छोड़ देते हैं मान दीजिये, आपने सुन्दर लेक का अभ्यास आरम कर रहे किया, पेंसिल चूट गई, सार्गनक आपके पास नहीं है, आपने पेंसिल वनाने की कोशिस नहीं की, सुलेक की कौपी को मेद पर पढ़का और काड़े करना, काड़े अधूरा छोड़ दिया अधूरा काम छोड़ने की आदत स्रम का अपमान करना है, स्रम का समान करना चाहिए और हर हाल में काम को सही धंग से पूरा करना चाहिए बच्चे काने का मतलब है कि हमें किसी काम करने के लिए हर चीज उपलब्ध होना जरूरी है, ये नहीं कि हम लिखने के लिए बैठे तो हम पेंसिल छोड़ दिये, तब हम सफल नहीं हो सकते हैं किसी काम में ऐसा कहा गया है कि नीच अर्थात बुरे लोग बाधाओं के डर से कोई काम सुरू ही नहीं करते हैं उनको डर लगा हुआ रहता है कि ये काम में हम सफल होंगे या नहीं इसलिए ये कौन वेक्ति होते हैं? बुरे लोग होते हैं, नीच वेक्ति होते हैं और मध्यम लोग काम शुरू तो कर देते हैं लेकिन बाधाय आने पर उसे बीच में छोड़ देते हैं और मध्यम बर्ग के लोग क्या करते हैं काम शुरू कर देते हैं लेकिन जब काम करने में बाधाय आती है तो उसे उसी जबा छोड़ देते हैं लेकिन उत्तम जन्द बाधाओं के बार बार आने पड़ भी सुरू किये गए काम को अधूरा नहीं छोड़ते, उसे पूरा करके ही जम लेते हैं। बच्चे यहां पर हम तीन परकार के लोग देखें। एक बुड़े वेक्ति, एक मध्यमबर्द के लोग और एक उत्तम जन्द तो आप लोगों ने देखा कि हर वेक्ति में अपने अपने ध्यम का गुन अब गुन है। तो हम लगों क्या बनना चाहिए। पुत्तम जन्द बनना चाहिए। जिस काम को सुरू किजे उसको पूरा करना है। अब आगे हम चलते हैं। काम करते समय जो कटनाई आये उसे स्रम से दूर करें। इस परकार मेनत करने से हमारे मन में शक्ति आती है। चक्ति साली मन बाधाओं को दूर करने में पड़िस्रम को टाकत देता है। काम से जी चुराना और आज का काम कल पर टाल देना भी वाधा बन जाता है। इससे बचें। सही समय पर अपना काम करें। श्रंग के मार्ग में आलच से सबसे बरिवाधा है। अगर हम काम करना सुरू करते हैं तो आलच से मत दिजिए। आपने अनवर्व किया होगा कि प्राता काल बच्चे को विद्याले के लिए तयार करने में। माबाद को कितना परिश्रम करना परता है। आलची बच्चे बीश्तर छोड़ने को तयार ही नहीं होते। उठ भी गए तो अस्नान करने और मंजन करने में बहुत समय लडाते हैं। रोणी सुरत लिए ही विद्याले जाते हैं। उनसे सब काम दवरदस्ती करवाली पड़ते हैं। क्यार कभी सोचा है कि ऐसा क्यों होता है। मन में आलच्चे का बोलवाला होता है। बच्चे, आलच्चे के कारण ही ये सारी समस्याएं होती है। आलच्चे स्रम के महतों पर ताला लगा देता है। इससे आलच्चे की जीत हो जाती है और स्रम की हार। यही वालच्चे जब आलच्चे और स्रम के वेद को समझ लेता है। तब परिश्रम करने में उसे बहुत मज़ा आने लगता है। तब जानते हो आलसे पर इसका क्या प्रभाव पड़ता है? आलसे पर इस्रमी बच्चों के मन से बीदा हो जाता है अतर श्रम कामाद तो समझ कर हमें मेनत करने में आनंद लेना चाहिए बच्चे इस पार्ट से यही सीख मिलती है कि हमें कभी आलसे नहीं करना चाहिए तन मन से जो काम को हम शुरू करते हैं उसे पूरा करें धन्यवाद